Hello everyone, welcome to SK tutorial. आज के इस वीडियो में आप पढ़ेंगे Mixture and Alligation, जो कि अलग-अलग कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। इस चैप्टर को हिंदी में हम लोग बोलते हैं मिश्रण। ये अलग-अलग प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण चैप्टर में से एक है, इसीलिए हम लोग सभी चैप्टर्स के कॉन्सेप्ट को समझते हैं जिस तरह से, उसी तरह से हम लोग इस चैप्टर के भी हर एक कॉन्सेप्ट को समझेंगे। बेसिक से लेकर के एडवांस टाइप के क्वेश्चंस को भी हम लोग समझेंगे। तो सभी कुछ को हम लोग आज के इस एपिसोड में समझने वाले हैं इस चैप्टर से रिलेटेड। और मैं आप सभी से प्रॉमिस करता हूं, अगर आप इस एपिसोड को पूरा लास्ट तक देख लेते हैं तो आप किसी भी एग्जामिनेशंस का, चाहे एसएससी हो, चाहे बैंकिंग हो, चाहे रेलवे हो, जिसमें mathematics के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और Mixture and Alligations के क्वेश्चंस पूछे गए हैं, वो सभी क्वेश्चंस को आप खुद से सॉल्व करेंगे। और मैं प्रॉमिस करता हूं कि आप 30 सेकंड से 35 सेकंड के अंदर आप आंसर निकाल पाएंगे किसी भी क्वेश्चंस का, अगर आप इस एपिसोड को पूरा लास्ट तक देख लेते हैं अच्छे से तो। और हाँ, इस वीडियो को डिटेल में शुरू करने से पहले मैं आप सभी के लिए एक सूचना भी दे देता हूं कि अगर आप किसी भी प्रकार का कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन प्रिपरेशंस कर रहे हैं तो आप लोग हमारे पेड बैच में भी ज्वाइन हो सकते हैं। अभी जो स्क्रीन पे दिख रहा है आप सभी को RRB, ALP, ntpc, technician, group D, junior engineer, ये तो मात्र एक ट्रेलर है। और भी various types of competitive examination के प्रिपरेशंस कराए जाते हैं, टेक्निकल हो या नॉन टेक्निकल। आपको अगर जानकारी चाहिए तो आप एडमिशन हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं कि क्या इस एग्जामिनेशंस के लिए पेड बैच अवेलेबल हैं या नहीं है, आप जानकारी ले सकते हैं। और अगर आप लोग जो स्क्रीन पे दिख रहा है कोर्सेज, ये सभी कोर्सेज का प्रिपरेशंस कर रहे हैं तो आप लोग डायरेक्टली SK TUTORIAL app को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड लोड करके हमारे पेड बैच में एनरोलमेंट ले सकते हैं। तो चलिए अब हम लोग इस सफर की शुरुआत करते हैं कॉन्सेप्ट से। तो सबसे पहले समझने की प्रयास करेंगे, सबसे पहले मिश्रण होता क्या है। मिश्रण क्या है कि दो चीजों का, दो भी, दो मतलब क्या, कुछ भी दो सब्सटेंस है, सपोज कर लीजिए ए सब्सटेंस है और बी सब्सटेंस है, दोनों को कंबाइन करके हमने क्या बनाया, एक तीसरा सब्सटेंस बना दिया जो कि सी है, वही है मिक्सचर, राइट। तो ये मिक्सचर हो गया। लेकिन इससे रिलेटेड क्वेश्चन किस तरह से आते हैं उसको भी समझने की हम लोग प्रयास करेंगे यहां पर डिटेल में। देखिए ये बेसिकली क्या होता है, रेशियो फाइंड करना होता है इसमें कि किस तरह से फाइंड करते हैं। तो यहां पर बेसिकली सी और डी का रेशियो होता है। सी क्या है, सी मतलब होता है चीप, चीप मतलब सस्ता, सस्ता। और डी क्या है, डेयर, डेयर मतलब क्या होता है, महंगा। तो महंगा और सस्ता का बेसिकली रेशियो कह लीजिए, महंगा और सस्ता का रेशियो बेसिकली हम लोग यहां पर इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, फाइंड करने वाले हैं। एक फॉर्मूला हम लोग यूज करने वाले हैं, तो चलिए हम लोग देखते हैं क्वेश्चन में ही डायरेक्टली यूज करेंगे इस फॉर्मूला को, और आप उस फॉर्मूला को नोट कर सकते हैं। अगर फॉर्मूला आपको पता नहीं है तो डायरेक्टली कॉन्सेप्ट भी यूज करके आप क्वेश्चन को अच्छे से ईजी वे में सॉल्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर पहला नंबर क्वेश्चन जो है कहता है कि in what ratio grocer man two types of rice of cost रुपीज सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी पैसे, मतलब सिक्स रुपीज ट्वेंटी पैसे एंड सेवन रुपीज ट्वेंटी पैसे केजी पर केजी है, सो दैट द मिक्सचर जो होगा वो सिक्स रुपीज फिफ्टी पैसे पर केजी हो जाएंगे। तो देखिए इसको पहले फॉर्मूला का अगर प्रयोग करके इस क्वेश्चन को बनाएं, किसका प्रयोग करके, फॉर्मूला का प्रयोग करके अगर इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करें तो इसको अलग अप्रोच से सॉल्व करेंगे। जैसे कि सी और डी का रेशियो निकालना है अगर हमको, तो क्या होता है formula, basically cost price of D, cost price cost price of D minus में होता है मार्केट प्राइस, और बाय में क्या होता है, मार्केट प्राइस में माइनस कर देंगे कॉस्ट प्राइस यानी कि सीपी ऑफ सी। ये होता है बेसिकली फॉर्मूला। अब इसका हम लोग यूज करके भी हम लोग आंसर को ला सकते हैं इस क्वेश्चन का। क्या बोला मैंने, कॉस्ट प्राइस ऑफ डी यानी कि डी का कॉस्ट प्राइस कितना है, तो यहां पर जो है ना सस्ता वाला कॉस्ट प्राइस ये है, इसको सी बोलेंगे, और महंगा वाला डेयर यानी कि ये है, तो इसका कॉस्ट प्राइस यानी कि सेवन पॉइंट ट्वेंटी है, माइनस करेंगे मार्केट प्राइस यानी कि मार्केट प्राइस का लीजिए, ये कितना दिया हुआ है छह रुपया पचास पैसा, तो सिक्स पॉइंट फिफ्टी हो जाएगा। बाय में कितना सिक्स पॉइंट फिफ्टी और माइनस में कॉस्ट प्राइस ऑफ सी यानी कि सस्ता वाला का सिक्स पॉइंट टू जीरो। तो ये जो है रेशियो किसका आ रहा है, सी और डी का। तो फाइनली जो यहां पर सब्ट्रैक्ट किया जाएगा तो कितना हो जाएगा यहां पर, बेसिकली सेवेंटी हो जाएगा, यानी कि जीरो पॉइंट सेवन जीरो बाय में जीरो पॉइंट थ्री जीरो हो गया। इसको अगर करेंगे तो ये हो जाएगा सेवन बाई थ्री। अगर रेशियो में बात करेंगे तो सेवन इज टू थ्री का रेशियो आ गया। तो यही हो गया इस क्वेश्चन का आंसर। ये तो हो गया एक अप्रोच की फॉर्मूला का यूज करके आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन आपको अगर कॉन्सेप्ट पता नहीं तो आप इसको यूज कर लेंगे, लेकिन अगर आपको कॉन्सेप्ट पता है तो आप इस क्वेश्चन को और इजी वे में बहुत अच्छे से सॉल्व कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे सॉल्व, ठीक है, कैसे करेंगे सॉल्व उसको हम भी हम लोग समझते हैं। देखिए प्यारे बच्चों, बेसिकली यहां पर जो है सी और डी, सी कितना है, सस्ता वाला फी कितना है सिक्स पॉइंट टू जीरो है कि नहीं है। कॉस्ट पर यहां पे डी जो डेयर है महंगा कितना है सेवन पॉइंट टू जीरो, और दोनों का मिक्सचर को कितना में बेचना है सिक्स रुपीज फिफ्टी पैसे में, तो सिक्स पॉइंट कितना हो जाएगा फिफ्टी। तो इसको उसमें सब्ट्रैक्ट कर देंगे, घटा देंगे सात पॉइंट बीस में छह पॉइंट पचास को, ठीक है। तो कितना आ जाएगा यहां पर जब इसको घटाएंगे तो जीरो पॉइंट सेवेंटी होगा, और इसको जब घटाएंगे कितना हो जाएगा, हो जाएगा जीरो पॉइंट थ्री जीरो। दोनों का यही हो गया, दोनों का रेशियो, तो हो जाएगा थ्री इज टू सेवन, मतलब सेवन इज टू थ्री हो गया। तो इस इधर से भी आंसर आ गया और इधर से भी आंसर आ गया। तो आप अगर डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन करके क्वेश्चंस को बनाएंगे तो आप क्विकली बना सकते हैं, आंसर्स बहुत फास्टली आ सकते हैं, राइट। तो ये थे क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, और इसी में हम लोग फॉर्मूला को यूज किए, और इस टाइप की जितने भी क्वेश्चंस होंगे उसमें भी फॉर्मूला यूज करके आराम से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, उसका आंसर्स आ जाते हैं। तो चलिए हम लोग देखते हैं, अब इस तरह से ही मैक्सिमम क्वेश्चन को सॉल्व करने वाला हूं, तो उसका आंसर आते हैं कि नहीं आते हैं और किस तरह से हम लोग सॉल्व करते हैं अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस को। ये क्वेश्चन है, पिछला क्वेश्चन को अगर आपने समझ लिया अच्छे से, तो इस क्वेश्चन को आप लोग खुद से वीडियोज को पॉज करिए, इसको खुद से सॉल्व करने का ट्राई करिए, क्या आपसे सॉल्व होते हैं क्या। एक बार जस्ट मैं क्वेश्चन को रिपीट कर देता हूँ, पढ़ देता हूँ। इन व्हाट रेशियो ग्रोसर जो है, दुकानदार जो है कितना रेशियो में मिलाएगा, रेशियो निकालना है। राइस ऑफ द कॉस्ट जो है वो दस रुपया है और एंड सात रुपया पचास पैसा है, सो दैट द मिक्सचर जो होगा वो आठ पॉइंट पच्चीस पैसा पर केजी हो जाना चाहिए। तो यहां पर वही सी और डी का रेशियो करके फाइंड करके निकालना है, फटाफट से इसको सॉल्व करिए, ठीक है। फॉर्मूला का यूज करके भी बना सकते हैं इसको। यहां पर सी कितना दिया हुआ है, यानी कि जो चीप प्राइस है वो कितना दिया हुआ है, यहाँ पे ये दिया हुआ है, राइट। तो seven point seven point fifty rupees पर केजी, और डी कितना दिया हुआ है, डी जो गिवन है वो है आपका कॉस्ट प्राइस जो है यहाँ पे दस रुपया है, और दोनों के मिक्सचर से जो बनता है वो क्या बनता है, एट पॉइंट टू फाइव बनता है, ठीक है। यहां तक हो गया, एट पॉइंट टू फाइव हो गया। और इसको जब हम लोग क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये दस रुपया में आठ पॉइंट टू फाइव, एट पॉइंट टू फाइव को सब्ट्रैक्ट करेंगे तो यहां पर क्या आने वाला है, बेसिकली एट पॉइंट टू फाइव जब इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो वो होने वाला है जीरो पॉइंट सेवन फाइव। कितना, जीरो पॉइंट सेवन फाइव। और इधर यहां पर one point, wait a minute, one point two five, इसको जब सब्ट्रैक्ट करेंगे कितना हो जाएगा, वन पॉइंट टू फाइव, और इसको जब सब्ट्रैक्ट करेंगे तो सेवन पॉइंट फिफ्टी, और यहाँ पे एट पॉइंट टू फाइव तो हो जाएगा कितना, जीरो पॉइंट सेवन फाइव। कितना, जीरो पॉइंट सेवन फाइव। अब इसका रेशियो बेसिकली निकाल देना है, इसका रेशियो जब निकालेंगे, सॉल्व करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये बेसिकली हो जाएगा seven is to three, seven is to कितना हो जाएगा, थ्री। तो ये जो हो गया इसका आंसर हो गया। बहुत इजी सा क्वेश्चन था, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन है कि what in what ratio a grocer mix two types of sugar cost sixty five rupees per KG and sixty rupees per KG. तो ठीक है, यहां पर क्या है, सिक्सटी फाइव रुपीज और सिक्सटी uh, दिया हुआ है दोनों, मतलब जो महंगा वाला है और सस्ता वाला, इस तरह का रेशियो हम लोगों ने लिख लिया है ना। और so that the there may be gain of ten percent by selling the mixtures of rupees इतना, अगर उसको sixty eight rupees, sixty eight point two zero rupees पर केजी में उसको बेचा जाता है तो दस परसेंट का प्रॉफिट होता है। यानी कि इस दोनों के मिक्सचर्स को अगर मिला दें और इसको अगर सेल किया जाएगा sixty eight point two zero rupees पर केजी में, तो इस पर उसको दस परसेंट का क्या होता है, प्रॉफिट होता है, गेन होता है। तो बताइए कि इसका रेशियो क्या होगा।
बहुत ही आसानी से हम लोग फाइंड कर सकते हैं। कैसे? इसका जो 10% वाला जो बातें हैं, ये 10% निकाल लीजिए। तो पहले मार्केट प्राइस निकालिए। क्या निकालेंगे? तो लिखेंगे इसको market price into market price का ये मिक्स्ड मिक्सचर कॉस्ट कह लीजिए, मिक्सचर का कॉस्ट जो हम लोग निकाल रहे हैं, मिक्सचर कॉस्ट, ठीक है, मिक्सचर कॉस्ट। और 10% का चूंकि प्रॉफिट हो रहा है तो 110 मान लीजिए कितना पर, 100 रुपया पे, और कितना हो रहा है sixty eight point, sixty eight point two zero आ रहा है। जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो एम मार्केट, अ, मिक्स्ड कॉस्ट जो है, मिक्सचर का कॉस्ट जो है वो कितना आ जाएगा यहाँ पर, बेसिकली आप इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपका 62 आ जाएगा। कितना आ जाएगा कैलकुलेशन करेंगे तो 62 आ जाएगा। ये आ गया आपका मिक्सचर का कॉस्ट आ गया। तो यहाँ पर आप अब आपको ये वैल्यू नहीं लिखना है क्योंकि इसका, इसका 10% कितना निकाले हैं, 62 निकाले हैं। तो नए टेबल का अगर हम लोग यहाँ पर प्रयोग करें फिर से रिप्रेजेंटेशन करने के लिए, तो जस्ट मैं यहाँ पर आप सभी के लिए बता देता हूं कि जो वैल्यूज था वो क्या था, 65, 60, 65 और 60 है यहाँ पर गिवन, राइट, और 62 हम लोगों ने फाइंड किया है, तो इस दोनों को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, यहाँ पर हो जाएगा 3 और यहाँ पर हो जाएगा 2, यानी कि टू इज टू थ्री का रेशियो जो आया है यही हो गया इसका आंसर। टू इज टू थ्री का रेशियो जो आया है यही हो गया आंसर। ये क्वेश्चन कैसा लगा? बहुत आसान सा था। बस इस तरह के क्वेश्चंस को एक कंसीडर कर लिया जाता है कि ये एक लेवल का क्वेश्चन है, राइट। तो इसमें 10% का प्रॉफिट हो गया। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है। ए मर्चेंट जो है वो 2000 केजी ऑफ शुगर को, यानी कि 2000 केजी शुगर है, ठीक है, चीनी है, और कहता है कि सम, उसको बेचता है, कहता है some part, some of which sell at 36% profit, यानी कि कुछ पार्ट जो है उसको 36% के प्रॉफिट पे उसको बेचता है, ठीक है, और कुछ पार्ट को बेचता है 16% के प्रॉफिट पे, ठीक है। क्वेश्चन यहां तक समझ में आ रहा है। कहते हैं इफ ही गेन 28%, कहते हैं अगर उसको 28% का प्रॉफिट होता है, ठीक है, द होल मतलब टोटल दोनों को बेच देता है तो 28% का प्रॉफिट होता है। Find the quantity sold at 16% profit, मतलब ये जो बेचा गया 16% के प्रॉफिट पे कितना चीनी को बेचा गया वो फाइंड कर दीजिए। बस यही है क्वेश्चन, बहुत ही आसान सा है। तो देखिए इसका जो है बेसिकली 36% और 16%, तो इसका रेशियो निकालना है। तो दोनों पर प्रॉफिट कितना का हुआ है, 28% का प्रॉफिट जो कमाया है ये दोनों पर ना कमाया है, इसको घटा दीजिए। तो ये घटाइएगा कितना आ जाएगा, ये सोलह चार हो जाएगा उधर और आठ बारह हो जाएगा, कितना हो जाएगा 12, और इसको घटाइएगा तो 36 में यहाँ पर हो जाएगा 8, कितना हो जाएगा 8। तो इसका रेशियो क्या हो जाएगा, इसका हाफ फोर और इसका हाफ सिक्स, ये थ्री और ये टू, यानी कि थ्री इज टू टू आया। कितना आया? थ्री इज टू टू का रेशियो आया। अब क्वांटिटी निकाल लीजिए, थ्री इज टू टू का अगर रेशियो आ गया है प्यारे बच्चों, तो यहाँ पर कहता है कि कितना में उसको बेचा है, तो सिक्सटीन वाला का निकालना है, टू निकालना है, तो जिसका निकालते हैं उसको न्यूमरेटर में बाय में दोनों रेशियो का सम कर देंगे, तो फाइव और इंटू में कितना का टू थाउजेंड के जी शुगर था, तो यहाँ से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो फोर हंड्रेड इंटू में टू हो जाएगा, तो हो जाएगा कितना एट हंड्रेड। तो एट हंड्रेड के जी जो है बेसिकली चीनी को बेचा होगा सिक्सटीन परसेंट के प्रॉफिट पे। तो ये थे क्वेश्चंस के बेसिकली कॉन्सेप्ट है। आई होप आपको समझ में आए होंगे। किसी भी तरह का क्वेश्चंस है, डाउट रह गया है, तो आप लोग जो है इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लेकर के भेज सकते हैं। तो चलिए रखते हैं आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। मिलेंगे अगले एपिसोड में और भी वेरियस टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस को देखेंगे मिक्सचर एंड एलिगेशंस चैप्टर से रिलेटेड। कैसा लगा आपको आज के ये एपिसोड, आप लोग कमेंट सेक्शंस में अपना प्रत्युत्तर को दे सकते हैं। तो अगर अभी तक आपने SK tutorial YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए, चैनल को शेयर कर सकते हैं। तो इसी विचार के साथ रखते हैं आज के इस एपिसोड में बस इतना ही। मिलेंगे बहुत जल्द ही अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।